हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? I hope आप घर पे अच्छे से होंगे। तो मेरे बच्चे, हमने एमसीक्यू की सीरीज स्टार्ट कर रखी है। आज सेकंड लेक्चर है, chapter number seventh from your NCERT, that is coordinategeometry. यहाँ से मैंने शुरुआत की है। इससे पहले मैंने, अ, फर्स्ट वीडियो लेक्चर में जो एमसीक्यू की सीरीज़ थी, उसके फर्स्ट वीडियो लेक्चर में मैंने आपको ट्वेंटी एमसीक्यूज़ करवाए थे coordinategeometry के। तो आज हम फिफ्टीन एमसीक्यूज़ और प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। फिर हमारे टोटल थर्टी फाइव एमसीक्यूज़ हो जाएंगे। तो इनको प्रॉपर आप प्रैक्टिस करते रहो। मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ आपके लिए लेके आ रहा हूँ। अगर ये आप अच्छे से कर लेते हैं तो I hope कि बोर्ड एग्जाम में इसी में से कोई एमसीक्यू आपको पूछा जाएगा, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन। <clears throat> मेरी तबीयत थोड़ी आज <laughs> डाउन है तो उसके लिए I am very sorry, but अगर मैं डिले कर देता तो आपकी सीरीज़ भी डिले हो जाती, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो मैं <clears throat> बना देता हूँ एक वीडियो लेक्चर फिफ्टीन एमसीक्यूज़। वैसे प्लान था मेरा कुछ मैं ज़्यादा एमसीक्यूज़ लेके आऊँ, बट तबीयत थोड़ी ख़राब होने की वजह से मैं सिर्फ फिफ्टीन एमसीक्यूज़ अभी करवा पाऊँगा आपको, ठीक है, आज के दिन। Okay, question number one, the point P divides the line segment R S in the ratio this. If P lies on this line then what is the value of K? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपकी जो ऑप्शनल एक्सरसाइज है सेवन पॉइंट फोर, उसमें क्वेश्चन आपको मिल जाता है। तो एमसीक्यू की फॉर्म में देखो ये पूछा गया, आपको ratio फाइंड करनी है। कुछ कंडीशन इस तरह से आप बना लें, जैसे आप coordinategeometry में ना हमेशा आप डायग्राम की हेल्प लो, बहुत जल्दी एमसीक्यू आपके हो जाएंगे। यहाँ देखें ये आर पॉइंट आपके पास आ गया, ये एस पॉइंट आ गया, ठीक है, minus one three and this is nine eight, right. अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि इसको कोई लाइन सेगमेंट डिवाइड कर रही है, तो ये वो लाइन है, ठीक है, this line x minus y plus two, ये इसको डिवाइड कर रही है किसी पॉइंट पे, let this point is P, और किस ratio में डिवाइड कर रही है, के इज टू वन में, तो हमको के की वैल्यू फाइंड करनी है। तो section formula यहाँ प्योरली अप्लाई होगा, तो you can apply section formula. I hope आपको section formula अच्छे से आता है, तो मैं यहाँ डायरेक्टली लिख रहा हूँ। के को आप नाइन से इंटू करेंगे नाइन के, फिर वन को आप माइनस वन से इंटू करेंगे माइनस वन, और नीचे ratio का सम। ये फर्स्ट कोऑर्डिनेट आ गया पी पॉइंट का। इसी तरह से आपका जो सेकंड कोऑर्डिनेट होगा दैट इज एट के, ठीक है, इस के को फिर एट से इंटू करेंगे आप एट के, फिर वन को थ्री से करेंगे एट इज थ्री, और नीचे ratio का सम। तो ये हमने पी के कोऑर्डिनेट्स निकाल लिए। अब आपको क्या करना है, इन कोऑर्डिनेट्स को ये आपको इस लाइन में पुट कर देना है, ठीक है, एक्स और वाई की जगह इनको पुट कर देना है, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट पी है ये इसी लाइन के ऊपर बैठा हुआ है तो उसको सेटिस्फाई करेगा। तो सिंपली आपने इन दोनों को एक्स और वाई की जगह पुट करना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक्स की जगह I am writing nine x minus one divide by k plus one, और वाई की जगह हम लिख रहे हैं eight k plus three upon k plus one. अब ये वाला जो प्लस टू है ना कांस्टेंट, इसको राइट साइड ले जाओ, थोड़ा इजी रहेगा कैलकुलेशन में, ठीक है, तो उस तरफ ले गया। अब इनका एलसीएम ले लो के प्लस वन, तो k plus one is LCM, ऊपर सिंप्लीफिकेशन कर दो नाइन के माइनस वन। यहाँ बच्चे माइनस की क्या मिस्टेक करते हैं, ये वाला जो माइनस है ना सिर्फ वो एट के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, बच्चे माइनस इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा, एट के के साथ भी और थ्री के साथ भी।
तो here minus eight k minus three, here minus two, थोड़ा सिंप्लीफाई करो, नाइन के एंड एट के दोनों का सब्ट्रैक्शन इट इज़ के, यहाँ पे माइनस फोर, ये के प्लस वन राइट साइड में माइनस टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, it is minus two k minus two, फिर इसको इधर ले आओ इट इज़ थ्री के, फोर को इधर ले जाओ इट इज़ टू, तो k is what two by three, that's all. तो which one, A part is the right answer. मैंने थोड़ा आपको समझाया भी है, अगर आपको section formula अच्छे से आता है तो आप बड़ी स्पीड में इसको कर सकते हैं। section formula से जो दो कोऑर्डिनेट्स आएंगे बस इस लाइन में पुट कर दो, you will get the value of k, right. चलिए question number two, the point which lies on the perpendicular bisector. अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा कंफ्यूज करता है लेकिन बहुत सिंपल है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। विदाउट यूजिंग पेन भी आप इसको कर सकते हो। पहले क्वेश्चन को समझ लो। The point which lies on the perpendicular bisector of the line segment joining this and this. देखो लाइन सेगमेंट आपके पास आ गई ए बी, ठीक है, ए और बी को ज्वाइन करके जो आपके पास लाइन सेगमेंट आई है इसका कोई परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है। तो बच्चे सोचते हैं यार परपेंडिकुलर बाइसेक्टर क्या मतलब होगा, इसमें कहाँ से आ गया, क्या है सर, ये तो देखा ही नहीं था हमने सेवन चैप्टर में। मेरे बच्चे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होता है जो इस लाइन को बाइसेक्ट भी करेगा, यानी मिड पॉइंट भी बनाएगा, साथ में 90 डिग्री का एंगल भी बनाएगा। तो this line is what, perpendicular bisector. अब इसका यहाँ पर ये गिवन है, इसका क्या मतलब हो गया, आपको यहाँ पर 90 डिग्री से कोई मतलब नहीं है, आपको यहाँ देखना है कि ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इस ए बी के ऊपर मिड पॉइंट बना रहा है, बाइसेक्ट करता है ना, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर इसको बाइसेक्ट कर रहा है, तो एम क्या हो गया, मिड पॉइंट हो गया। बस आपको ये मिड पॉइंट फाइंड करना है। तो क्वेश्चन था the point which lies on the perpendicular bisector. ऐसे तो इस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे इन्फिनाइट मैनी पॉइंट लाई कर रहे हैं, ठीक है, बट आप कौन सा फाइंड कर पाएंगे, मिड पॉइंट, ठीक है, एम आप फाइंड कर सकते हैं बड़े मजे से। मिड पॉइंट फॉर्मूला लगाओ, इसका फर्स्ट और इसका फर्स्ट दोनों को प्लस करो, टू से डिवाइड कर दो, तो दोनों को प्लस करेंगे तो यहाँ पर तो जीरो आएगा, फिर आएगा minus five plus five divide by zero, तो यहाँ पर आपके पास आ गया जीरो जीरो, दैट्स ऑल। इतना सिंपल है। इसको आप वैसे भी समझ सकते हैं, पूरा डायग्राम बना के ना, कोऑर्डिनेट प्लेन में पॉइंट्स को प्लॉट करके, तब भी आराम से आपको समझ में आ जाएगा कि परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पे कौन सा पॉइंट आ रहा है। मैं आपको डायग्राम बना के समझाता हूँ। देखो ये हमारा कोऑर्डिनेट प्लेन आ गया, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, इस पे मैंने दो पॉइंट प्लॉट कर दिए, माइनस टू माइनस फाइव। पहला पॉइंट आपका minus two and minus five, यहाँ पर मानो ले लेते हैं मैं ए पॉइंट, ठीक है। दूसरा पॉइंट आपका टू फाइव, टू और फाइव, ठीक है, एक फर्स्ट क्वाड्रेंट में एक थर्ड क्वाड्रेंट में, बिल्कुल अपोजिट। तो जब आप इनको ज्वाइन करोगे ना, ऐसे ज्वाइन करोगे तो ऐसे एक लाइन सेगमेंट आ रही है, ठीक है। अभी जो लाइन सेगमेंट आ रही है इसका जो मिड पॉइंट है वो ऑटोमेटिकली ये पॉइंट बनेगा। वो कैसे, क्योंकि इसके देखो यूनिट क्या देख रहे हैं, इसका भी टू यूनिट फाइव यूनिट, ये भी टू यूनिट फाइव यूनिट, तो डायमेंशंस लगभग सेम ही है, बस अपोजिट क्वाड्रेंट में आ गए। तो मिड पॉइंट जो है वो ओरिजिन ही बैठेगा, तो आपको सिंपली मिड पॉइंट ही फाइंड करना था, दैट्स इट ओरिजिन, ठीक है बेटा।
बट कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कोऑर्डिनेट प्लेन में जाके, आप डायरेक्ट mid point formula लगा के इसको करें, ठीक है, बहुत जल्दी हो जाएगा ये। Now the question number 3, you have two points, this and this, and they are the vertices of an equilateral triangle. Do you know what is, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा सा बच्चों को कंफ्यूज करता है, रूट वगैरह में आंसर आ गए, कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी सिंपल वे में मैं आपको समझा दूंगा। You have two vertices of the equilateral triangle, मैं यहाँ आपको रफ स्केच बना देता हूँ, ठीक है, A B C, you have A and B, let us suppose you have A and B, और साथ में, अ, कह रहा है कि जो इक्विलेटरल ट्राइंगल है वो ओरिजिन को कंटेन कर रही है, तो थर्ड वर्टेक्स बताओ, यानी सी के कोऑर्डिनेट्स बताओ, let it is alpha beta. यहाँ पर भी मैं आपको कोऑर्डिनेट प्लेन में लेके जाऊँ तो आप इस एमसीक्यू में दो ऑप्शन को पहले डिलीट कर सकते हो। कैसे देखो, अगर मैं कोऑर्डिनेट प्लेन में जाता हूँ तो मेरा पहला पॉइंट है 3 2 1 2 3, ठीक है, 1 2 3 एंड 2, ये मेरा फर्स्ट पॉइंट आ गया, ठीक है, रफ स्केच है। अगर आपके पास स्केल है ना, स्केल है, coordinategeometry के बहुत सारे क्वेश्चन सिर्फ स्केल से हो जाएंगे। आपने पॉइंट प्लॉट करने प्रॉपर डायमेंशन से, स्केल से, सब कुछ वहाँ पर डायमेंशंस मेजर करनी है तो आपको थर्ड वर्टेक्स पता चल जाता है आराम से। ग्राफ है तो और बेटर है। देखो मैंने यहाँ 3 पॉइंट मार्क कर दिया, ये पॉइंट मेरा 3 2 हो गया, दूसरा पॉइंट है मेरा माइनस थ्री टू, तो 1 2 3 minus and this is 2 plus 2, तो this is a second point. तो इन दोनों को मैंने ज्वाइन किया तो एक साइड तो मेरे पास आ गई इक्विलेटरल ट्राइंगल की। अब ये जो साइड आई है ये कितने यूनिट की है बताओ, बताइए ना कितने यूनिट की है। ये कितना यूनिट है, ये तो 2 यूनिट है ना। जब आपने ए को प्लॉट किया तो आप वाई एक्सिस से कितना दूर गए थे, यानी एक्स डिस्टेंस कितना दिया था, अ, 3 यूनिट है, सॉरी it is 3 unit. और ये डिस्टेंस कितना है, it is also 3 unit, इधर आप 3 यूनिट गए तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, 6 यूनिट। यानी जो आपकी इक्विलेटरल ट्राइंगल है उसकी जो साइड है वो 6 यूनिट है, ठीक है। वो इन पॉइंट से आपको पता चल गया कोऑर्डिनेट प्लेन में जाकर। अब उसने बोला है कि, अ, देखो इक्विलेटरल ट्राइंगल इस तरह भी बन सकती है, इक्विलेटरल ट्राइंगल इस तरह भी बन सकती है, इक्विलेटरल ट्राइंगल बनानी, ठीक है। लेकिन उसने बोला है कौन सी ट्राइंगल चाहिए, जो जिसने ओरिजिन कंटेन किया हुआ है, यानी ओरिजिन इसी ट्राइंगल के अंदर कहीं आ जाएगा। तो यहाँ पर है भाई ओरिजिन, तो ये ट्राइंगल नहीं चलेगी, ये ट्राइंगल चलेगी, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन, दूसरी चीज़ आपको क्या समझनी है कि इक्विलेटरल ट्राइंगल में, इक्विलेटरल ट्राइंगल में जब आप परपेंडिकुलर बनाते हो तो वो अपोजिट साइड को बाइसेक्ट करता है। मानो ये आपके पास कोई इक्विलेटरल ट्राइंगल है, इसमें आपने परपेंडिकुलर बनाया तो ये अपोजिट साइड को क्या करता है, बाइसेक्ट करता है। तो यहाँ पर अगर आप बेस ए बी ले रहे हो तो बाइसेक्ट कौन कर रहा है, वाई एक्सिस। कौन बाइसेक्ट कर रहा है, वाई एक्सिस, क्योंकि इधर भी 3 यूनिट है, इधर भी 3 यूनिट है। तो इसका ये मतलब हो गया कि जो इसका थर्ड वर्टेक्स है, किसका थर्ड वर्टेक्स, इक्विलेटरल ट्राइंगल का, वो कहाँ बैठा होगा, वो वाई एक्सिस पे बैठा होगा, क्योंकि परपेंडिकुलर देखो ये चल रहा है, ये परपेंडिकुलर चल रहा है, आता है समझ। तो ऐसा अगर आप अनुमान लगा लेते हैं, ऐसा अगर आप समझ जाते हैं तो आपके दो ऑप्शन कम हो गए, ए वाला ऑप्शन और सी वाला ऑप्शन कभी भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो वाई एक्सिस पे बैठा हुआ है ना, तो अगर वो वाई एक्सिस पे बैठा हुआ है तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो होगा और दूसरा कुछ होगा वो अभी निकाल लेंगे। आता समझ? कोऑर्डिनेट प्लेन में जाके चीज़ें आप समझ सकते हो। चलिए अब इसको प्रॉपर मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो एक तो मैंने निकाल ही लिया है ज़ीरो, तो दूसरे का मसला है, दूसरा निकालते हैं। अगर मैं इस पॉइंट का नाम सी देता हूँ तो can you tell me A C कितना होगा? ए सी इज़ फोर यूनिट। अब आप बोलोगे सर ए सी कैसे, सॉरी फोर नहीं सिक्स यूनिट। तो आप बोलोगे सर ए सी सिक्स यूनिट कैसे? मैंने आपको पहले बोला कि साइड कितनी है, सिक्स यूनिट, थ्री इधर थ्री, सिक्स यूनिट, तो इक्वलिटी ट्रायंगल है, सारी साइड्स इक्वल होती हैं, तो मैंने ए सी को कितना ले लिया, सिक्स यूनिट। अब ए सी को distance firmula लगाइए तो आपके पास जो इसका दूसरा कोऑर्डिनेट है वो निकल जाएगा। तो इसको रख लेते हैं जीरो कॉमा के, ठीक है। तो के का वैल्यू आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पर आप distance firmula लगाएं ए और सी के बीच में, तो ए हमने ले लिया है थ्री कॉमा टू, ठीक है। तो ये आपके पास आ जाएगा थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर एंड टू माइनस के का whole square equal to six. इसके ऊपर रूट है, स्क्वेयरिंग करो, रूट कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे नाइन, टू माइनस के का होल स्क्वायर ओपन करने की जरूरत नहीं है, लेंथ ही हो जाएगा क्वेश्चन। इसको ऐसे रखो अभी कट जाएगा। यहाँ थर्टी सिक्स आ जाएगा, टू माइनस के का whole square thirty six minus nine, तो टू माइनस के थर्टी सिक्स में से नाइन चले गए सर, इट इज़ ट्वेंटी सेवन। यहाँ पे स्क्वायर आया, रूट आ गया, इट इज़ प्लस माइनस। तो अगर देखें तो के जो आपके पास आ रहा है ना, it is two plus minus root twenty seven. Plus वाला नहीं लेना आपको, ठीक है, ये प्लस वाला नहीं लेना क्योंकि प्लस वाला ऊपर होगा और मतलब इस पॉइंट पे आएगा, यहाँ कहीं आएगा ये वाई एक्सिस पे, पॉजिटिव साइड है ना, तो आपको वो वाली साइड लेनी जहाँ जिसने ओरिजिन कंटेन किया, तो यानी ये पॉइंट लेना आपने नेगेटिव वाला, तो वो आपके पास आएगा टू माइनस रूट ट्वेंटी सेवन। तो देखें यहाँ पर ऑप्शन थ्री रूट थ्री लिखा हुआ है, तो ट्वेंटी सेवन होता है आपका थ्री रूट थ्री। तो पहला कोऑर्डिनेट आपका जीरो है वो पहले बता दिया, दूसरा वाला आ गया two minus three root three. तो this is the right option B part. Okay dear, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। कोशिश करो यार ग्राफ पेपर पे जाके स्केल पेंसिल ले जाके उस पर पूरा प्लॉट कर दिया करो पॉइंट्स, तो बहुत सारी चीज़ें वैसे ही हमें विजिबल हो जाती हैं, हमारा विजन बन जाता है कि यार यहाँ पर तो ये हो रहा है, ठीक है। कोऑर्डिनेट प्लेन में बस यही मज़ा है, ग्राफ पे चीज़ें प्रेजेंट करो, बहुत चीज़ें आसान हो जाएंगी। Question number fourth, you have three points and they are vertices of which triangle. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, A B B C A C, तीन आप लेंथ निकालो, आपको पता चल जाएगा कौन सी ट्राइंगल, ठीक है। तो मैं यहाँ फाइंड करता हूँ, मानो इसका नाम ए रख दिया, इसका बी रख दिया, इसका सी रख दिया। पहले मैं ए बी फाइंड करता हूँ, distance formula you know, तो इनके बीच में मैं distance firmula लगा रहा हूँ ए माइनस माइनस ए, तो ये हो जाएगा आपका टू ए का स्क्वायर, ठीक है। फिर ए माइनस ए, ये भी सेम आ जाएगा टू ए का स्क्वायर। अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा कि सर इतनी जल्दी कैसे लिख लिया, तो दूसरा देखना बी सी मैं डिटेल में कर देता हूँ।
तो ये हो गया आपका फोर ए का स्केयर, फोर ए स्केयर, तो ये टोटल बन गया एट ए स्केयर। तो एट को लिखते हैं आप टू रूट टू ए, ठीक है, एट हो गया two root two A square perfect है तो बारह हो गया, तो two root two A B आ गया। अब मैं बी सी निकालता हूँ यहाँ पर। अब देखिए बी सी कैसे आएगा, this is B point, this is C point, minus A and minus root three A, तो ऐसे बन जाएगा रूट थ्री ए प्लस का लिख लेता हूँ, इसको माइनस लिख लेता हूँ, यानी माइनस ए और इसको बस माइनस कर रहा हूँ, तो एक कोऑर्डिनेट तो प्लस हो ही जाएगा ना माइनस की वजह से, तो इसको मैंने प्लस लिख लिया और पहले लिख लिया। अब सेम दोनों दूसरे पॉइंट भी सेम है, सेकंड सेकंड कोऑर्डिनेट, तो आना तो उसने यही है, root three A plus root three A minus A, ठीक है। बस आप इसको सिंप्लीफाई कर दो, सिंप्लीफाई कर दो, तो यहाँ पर है <coughs> सॉरी रूट थ्री माइनस ए का होल स्क्वायर, रूट थ्री, सॉरी ये प्लस था, सॉरी ये रूट थ्री ए, ये प्लस होएगा, प्लस होएगा, दूसरा वाला प्लस है, जस्ट अ मिनट, ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, it is root three A plus A. तो ये है ए माइनस बी और ये है ए प्लस बी। तो जब आप इसका होल स्क्वायर ओपन करेंगे ना, जो टू ए बी वाली टर्म आएंगी, एक प्लस की होगी एक माइनस की होगी, दोनों कैंसिल हो जाएंगी। मैं आपको करके बताता हूँ, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, ठीक है, तो ये बन गया आपका थ्री ए स्क्वायर और ये हो गया ए स्क्वायर। तो मैंने क्या किया, ए स्क्वायर बी स्क्वायर, आगे क्या लिख रहा हूँ मैं, minus two A B, this is minus two A B root three A into A, ऐसे लिखा ना। अब इसका होल स्क्वायर ओपन कर रहा हूँ तो ये भी कैसे आएगा, A square A square plus B square, आगे आएगा प्लस टू ए बी। तो जब आप प्लस टू ए बी करोगे, प्लस टू ए बी करोगे तो इस तरह से आ जाएगा। तो ये टर्म, ये टर्म सेम है, ये कैंसिल हो जाएंगे। तो three A square, three A square, फिर फोर ए स्क्वायर आ गया, फिर फोर ए स्क्वायर, एक फोर ए स्क्वायर और है, इसका भी बन गया एट ए स्क्वायर, ये वही आ गया टू रूट टू ए। दोनों साइड्स इक्वल है, अभी तक तो आइसोसेलेस चल रही है। अब देखते हैं तीसरा, ए सी फाइंड करना है, ये ए पॉइंट और ये सी पॉइंट, इनके बीच में डिस्टेंस निकालो। तो इसका आ जाएगा A plus root three A का होल स्क्वायर, ठीक है। फर्स्ट फर्स्ट कोऑर्डिनेट को माइनस कर दिया, ऊपर मैंने स्क्वायर ले लिया, प्लस अब सेकंड सेकंड को माइनस कर रहा हूँ तो A minus root three A का होल स्क्वायर और पूरा कंप्लीट ऊपर रूट आ गया। ये बिल्कुल वही बन गया जो पहला वाला था, तो इसका भी सेम ही आएगा, इसको आप खुद कर सकते हो, ठीक है, सेम आएगा ये। तो सारी साइड्स इक्वल आ रही हैं, it is equilateral triangle. Okay dear, इसका एक आइडिया मैं आपको और दे सकता हूँ कि जैसे ए कोई नंबर है, ठीक है, ए कोई नंबर है, इसको कोई फिक्स नंबर आप कंसीडर कर लो, लेट दिस इज वन। ऐसा आप करेंगे, आप ग्राफ पे चले जाओ, ठीक है, ए को आप वन कंसीडर करो, ठीक है, और ग्राफ पे ले जाके इसको प्लॉट कर दो। जैसे ए वन पहला हो गया वन वन, तो आपने क्या किया सर वन, ये आपका फर्स्ट पॉइंट आ गया ए। दूसरा आपका आ गया माइनस वन माइनस वन, क्योंकि ए को आपने वन कंसीडर किया हुआ, ए को आप कुछ भी कंसीडर करो, टू ले लो ए को, थ्री ले लो ए को, फाइव ले लो ए को, बस ज़ीरो मत लेना क्योंकि सारे ही ज़ीरो हो जाएंगे फिर, ठीक है, वो तो ट्राइंगल ही नहीं बनेगी। तो अभी हमने ए को वन लिया हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग पहला पॉइंट वन वन, दूसरा point minus one minus one, तो यहाँ पर आ गया दूसरा पॉइंट बिल्कुल उसके अपोजिट, ठीक है। तीसरा पॉइंट आपका बनेगा minus root three, that is one point seven three negative, तो वन से थोड़ा सा आगे और प्लस का रूट थ्री बनेगा जो कि वन से थोड़ा सा ऊपर, दिस इज थर्ड पॉइंट, ठीक है। तो जब आप ग्राफ पे इस तरह से इनको प्लॉट कर लेंगे ए को कोई वैल्यू देने के बाद, तो आप देखेंगे जो आपको ट्राइंगल मिल रही है, ठीक है, वो मतलब पिक्चर क्लियर हो जाएगी। आपने क्या करना है, स्केल पकड़ना है, स्केल से साइड्स को मेजर कर लेना है, बस डायमेंशंस प्रॉपर रखना, one one unit, two two unit जो भी आपने लिखा हुआ है, डायमेंशन सेम रखना। उसमें ग्राफ पे बनाना आपने तो उसमें डायमेंशन वैसे ही सेम होती है, तो आपको ये ट्राइंगल विजिबल है। तो इतना जो मैंने कैलकुलेशन की ना, distance firmula लगाया, ज़रूरत ही नहीं लगाने की, विद इन सेकेंड आपका आंसर आ जाएगा अगर ग्राफ पेपर पे आप इसको प्लॉट कर दो। ओके डियर, तो ये ऑप्शन मैं आपको दो दो बता रहा हूँ, आप प्रैक्टिस में इसको ज़रूर कीजिएगा, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर फाइव, ये क्वेश्चन अभी हमने पीछे भी किया जहाँ के का वैल्यू फाइंड करना है, उसी तरह का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमें ratio फाइंड करना है, ये लाइन डिवाइड कर रही है इन दोनों पॉइंट्स के ज्वाइंट को। यहाँ पे section formula लगाएंगे, A point B point, this is A point, this is B point. जल्दी से हम section formula अप्लाई करके पी के कोऑर्डिनेट्स निकाल लेंगे। तो ratio हम लेट कर लेते हैं के इज टू वन, तो <clears throat> यहाँ पर ए हमारा है वन टू और बी है मेरा माइनस टू वन। लगाइए section formula, के इधर आएगा माइनस टू के, वन इधर आएगा प्लस वन, फिर के इधर जाएगा पीछे के प्लस वन आएगा, फिर यहाँ पर के आ जाएगा, फिर यहाँ पर वन के साथ करेंगे टू को ऐसे आ जाएगा। तो ये हमने section formula से पी के कोऑर्डिनेट्स निकाल लिए और ये पी पॉइंट इस लाइन के ऊपर भी बैठा हुआ है। तो आप कुछ नहीं करना, ये जो कोऑर्डिनेट्स निकालें इस लाइन में पुट कर दो। थ्री एक्स की जगह आपका आ गया माइनस टू के प्लस वन और डिवाइड में के प्लस वन, फोर वाई की जगह आपके पास आ जाएगा के प्लस टू और डिवाइड में के प्लस वन, सेवन ऑलरेडी उधर है तो अच्छी बात है, आप सिंप्लीफाई करो। Minus six k plus three four k plus eight is equal to seven k plus seven. ये जो के प्लस वन है एलसीएम लिया और सेवन के साथ हमने क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर दिया, ठीक है, करो सिंप्लीफाई। तो यहाँ पर आपके पास आ गया माइनस टू के, एट और three eleven, right, then here is seven k plus seven, eleven की तरफ सेवन को ले आओ, सेवन के की तरफ टू के को ले जाओ, ये बन गया फोर, ये बन गया आपका नाइन के। तो के मेरे पास आ रहा है फोर बाई नाइन, तो जो के का वैल्यू होता है वही आपका ratio होता है। तो four is to nine is the ratio C part. Optional exercise में ये सिमिलर क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, तो आप देख रहे हैं कि कैसे एमसीक्यू बने हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, The point which divides the line segment this and this in the ratio one is to two internally lies in the. फिर से section formula लगाना है, पॉइंट आएगा, वो पॉइंट किस क्वाड्रेंट में है, ठीक है। बड़ा मस्त क्वेश्चन है, काफ़ी सिंपल है, पीछे जो किए उससे तो काफ़ी सिंपल है। ए आपके पास आ गया सेवन माइनस सिक्स, बी आपके पास आ गया थ्री फोर। ये जो स्टेटमेंट चेंज की होती है ना, विच क्वाड्रेंट, <laughs> ये थोड़ा कंफ्यूज करता है। करना आपको वही है, section formula लगाना है। है पहले जैसे ratio निकालते हैं उससे भी काफ़ी सिंपल है कि पॉइंट आएगा तो क्वाड्रेंट का पता चल ही जाएगा कौन से क्वाड्रेंट में, लेकिन देखो उसने कैसे लैंग्वेज चेंज की हुई है, ठीक है। तो इसलिए बिल्कुल आराम से रीडिंग करनी है आपने, जो ट्वेंटी मिनट्स आपको रीडिंग के मिलेंगे बिल्कुल आराम से रीडिंग करनी है, कंफ्यूज नहीं होना। लैंग्वेज चेंज की होती है, कॉन्सेप्ट वही होता है, ठीक है। चलिए लगाइए आप section formula, ratio तो दे रखा है भाई वन इज टू टू, ये वन इधर जाएगा टू इधर जाएगा, तो it is three plus fourteen divide by one plus two, फिर जाएगा वन फोर के साथ, it is one into four is four, फिर टू जाएगा माइनस सिक्स के साथ, it is twelve divide by one plus two. आगे कैलकुलेशन भी करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता चल गया ये प्लस आ रहा है, ठीक है। पहला पॉइंट आपका पॉजिटिव आ रहा है, दूसरा पॉइंट आप देख रहे हैं नेगेटिव आ रहा है। कैलकुलेशन क्यों करनी भाई, टाइम वेस्ट हो जाएगा, कैलकुलेशन मत करो, ठीक है। पॉइंट नहीं पूछा उसने, पूछा कौन से क्वाड्रेंट में पॉइंट आएगा, तो प्लस माइनस कहाँ होता है भाई, ये प्लस और ये माइनस, तो you are in fourth quadrant, तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आपका पॉइंट आएगा, ठीक है। तो बहुत से बच्चे पॉइंट निकालना स्टार्ट कर देते हैं, ज़रूरत नहीं है, प्लस माइनस देखना है, ठीक है। Seventh, if four vertices of the parallelogram taken in order this and this, find A is to B. देखो यहाँ उसने ratio बोल दी A is to B भी। क्वेश्चन एनसीईआरटी का है लेकिन लैंग्वेज फिर चेंज कर दी। उसमें क्या होता था कि हमें बोला, बोला होता था कि यार ए बताओ कितना है, बी बताओ कितना, उसने एक स्टेप आगे बढ़ा दिया कि उसका ratio बताओ। तो फाइंड आपको ए और बी करना है तो बाद में उसका ratio निकाल लेना है। तो इट इज़ अ पैरेललोग्राम, ठीक है, उसके वर्टिसेस आपको गिवन है, तो आपको सिर्फ mid point formula यहाँ पे लगाना है। लास्ट लेक्चर में मैंने इस टाइप के क्वेश्चन आपको करवाए थे। तो first is this, B point is this, C let three three and D is four three. Simply आपको पता है यार पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स हैं वो, अ, बाइसेक्ट करते हैं, तो उनका मिड पॉइंट आपका सेम होगा। तो पहले मानो ए सी का मिड पॉइंट निकाल लेते हैं, तो minus three plus three divide by two, ठीक है, minus one plus three divide by two. A C का mid point, mid point B D का भी वही होगा, बी डी का मिड पॉइंट निकालो, four plus A divide by two, three plus B divide by two, यहाँ पे ज़ीरो आ गया और यहाँ पे वन आ गया, ठीक है। Here four plus A by two and three plus B by two. अब कंपेयर कर लो, फर्स्ट वाला फर्स्ट के इक्वल लेके यू कैन फाइंड ए। जब ज़ीरो को इसके इक्वल रखोगे, टू ज़ीरो से कैंसिल हो जाए तो ए माइनस फोर आ रहा है, ठीक है, ए माइनस फोर आ रहा है। फिर वन को रखो आप सेकंड वाले के इक्वल, तो जब रखोगे टू, यहाँ पर आएगा two is equal to three plus B, तो B is टू, ओके टू थ्री, हाँ ठीक है, B is minus one, B minus one आ गया, बी माइनस वन आ गया। तो उसने बोला ratio, तो ratio आपको बनानी ए अपॉन बी, तो ए आपका ये आ गया, बी आपका ये फोर इज टू वन, तो B part is answer. Okay, कुछ नहीं, स्टेटमेंट चेंज की है बस, टेंशन लेने का नहीं है, प्रैक्टिस रखनी है आपने मस्त तरीके से। तो question number eighth, very interesting, the vertices of the triangle are this and this, then centroid lies on. कहाँ पर है भाई सेंट्राइड? वाई एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस पे है, एक्स इक्वल टू जीरो पे है, या नन ऑफ these है। सबसे पहले बता दूं जो सी पार्ट और जो ए पार्ट है ये लगभग मतलब ये सेम ही है, क्योंकि एक्स इक्वल टू जीरो एक लाइन है वो वाई एक्सिस ही होती है, ठीक है, दोनों आपके <laughs> सेम ही है। अब देख लेते हैं हमारा आंसर क्या बैठता है। तो सिंपली आप सेंट्राइड फाइंड करो, तो सेंट्राइड का फॉर्मूला क्या होता है, first coordinate, first coordinate, first coordinate, इनको प्लस करना है, थ्री से डिवाइड करना है। तो फर्स्ट कोऑर्डिनेट हमारा आ जाएगा A plus B plus C divide by three, ठीक है। उसके बाद सेकंड, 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 तीनों सेकंड कोऑर्डिनेट्स को प्लस करना है, थ्री से डिवाइड करना है, इसको, इसको और इसको प्लस करो, ये कट रहा है, देखो माइनस सी और यहाँ पे प्लस सी, ये कट जाएगा, ये बी माइनस बी ये कैंसिल हो जाएगा, ये ए, ये ए, ये सब कैंसिल हो जाएगा, यानी जो सेकंड कोऑर्डिनेट है वो जीरो आएगा। तो फर्स्ट कोऑर्डिनेट का कुछ वैल्यू मेरे को दिख रहा है और सेकंड का जीरो आ रहा है, तो अगर फर्स्ट का कुछ वैल्यू हो, सेकंड वाला जीरो हो, तो वो कौन सी लाइन पे बैठा होता है, कौन सी एक्सिस पे बैठा होता है, एक्स एक्सिस पे। तो B part is the answer, ठीक है, काफ़ी सिंपल है, centroid formula लगाना आपको। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, ये भी सेंट्राइड पे है लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखो, the distance of the centroid from the origin of the triangle formed by these points. Find centroid ही करना है, लेकिन एक स्टेप उसने और बोल दिया कि सेंट्राइड जो आएगा ना, जो सेंट्राइड आप फाइंड करोगे, ठीक है, उसका ओरिजिन से डिस्टेंस निकाल दो, यानी distance firmula फिर आपको लगाना पड़ेगा। तो पहले मैं सेंट्राइड निकालता हूँ, ठीक है, सेंट्राइड के कोऑर्डिनेट्स तो क्या है सर, फर्स्ट, फर्स्ट और फर्स्ट, इनको प्लस करना है, तो वन, जीरो और फोर, ठीक है, डिवाइड बाई थ्री। उसका सेकंड, इसका सेकंड है वन, इसका सेकंड है माइनस सेवन और इसका सेकंड है zero, divide by three. Simplify करो, यहाँ पर आ जाएगा minus three by three is minus one, यहाँ पर आएगा minus six by three is minus two. Centroid के कोऑर्डिनेट्स आ गए। एक स्टेप और क्या करना है, इस सेंट्राइड का ओरिजिन से डिस्टेंस निकालना है, तो ओरिजिन क्या है, जीरो जीरो। तो भाई जब दूसरा पॉइंट जीरो जीरो है तो इन्हीं दोनों को स्क्वायर कर दिया जाता है, तो वन का स्क्वायर, टू का स्क्वायर, रूट लगा दो, रूट फाइव, दैट्स ऑल, ठीक है। चलिए question number tenth, A B C are the vertices of the triangle, the distance of its centroid from Y axis. बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, बट इसमें भी कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। आप पहले सेंट्राइड निकालो, फिर जो सेंट्राइड पॉइंट आएगा उसका वाई एक्सिस से हम डिस्टेंस देखेंगे। तो वाई एक्सिस से जो डिस्टेंस होता है बेसिकली वो एक्स कोऑर्डिनेट होता है, तो अगर आपकी नॉलेज अच्छी है coordinategeometry में तो कंप्लीट centroid formula भी लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप इसका एक्स कोऑर्डिनेट निकालो। क्योंकि देखो आप कोऑर्डिनेट प्लेन में जब कोई पॉइंट प्लॉट करते हो, जहाँ कोई मार्क करते हो, मानो ऐसे मैंने कोई पॉइंट मार्क कर दिया जिसके कोऑर्डिनेट्स हैं five comma two, let us suppose ये फाइव कॉमा टू है, तो ये जो फाइव है, what is this, this five is what, this five is a distance from this point to Y axis, ठीक है। तो जो फर्स्ट कोऑर्डिनेट होता है वो वाई एक्सिस से कितने डिस्टेंस पर है वो बता रहा होता है। तो सिंपली आपको जो पूछा गया है कि सेंटर एट वाई एक्सिस से कितनी दूरी पर है, तो आप इसका सिर्फ फर्स्ट कोऑर्डिनेट निकालो। तो ये वन, ये वन, ये वन, फर्स्ट फर्स्ट वालों को प्लस करो, फोर थ्री और टू प्लस किया, थ्री से डिवाइड किया, चार तीन सात दो नौ, नौ बाई तीन कितना होता है सर जी थ्री। तो C part is answer three unit. Second coordinate क्यों निकालना है, टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए next question, eleventh question, the coordinates of the point which is a reflection. अब देखो यहाँ वर्ड रिफ्लेक्शन आ गया, एनसीईआरटी में शायद आपको ये कहीं नहीं दिखता है। रिफ्लेक्शन का मतलब होता है बच्चे इमेज। जैसे आप अपने घर में अपने आईने के सामने खड़े हो ना, तो आप आपका इमेज देखते हो, ठीक है, आईने में। तो इमेज उतने ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर आप खड़े रहते हैं, जितने डिस्टेंस पर आप मिरर पे हैं उतने ही डिस्टेंस पर अंदर इमेज बन रहा होता है। तो यहाँ पर आपने, उसने क्या बोला है, coordinates of the point which is reflection of this point in x axis, यानी एक्स एक्सिस यहाँ पर एज ए मिरर बिहेव कर रहा है। अगर मैं डायग्राम बनाऊँ तो ये जो एक्स एक्सिस है ये क्या बन गया, मिरर बन गया, ठीक है। पॉइंट आप रख दो किसका, इसका रिफ्लेक्शन निकालना है माइनस थ्री फाइव का, माइनस थ्री फाइव मानो यहाँ पर है ये पॉइंट, तो इसका रिफ्लेक्शन कहाँ बनेगा, अगर ये मिरर है भाई तो इसका रिफ्लेक्शन बिल्कुल इसके अपोजिट बनेगा उतने ही डिस्टेंस पर, तो जितना ये डिस्टेंस है उतने ही डिस्टेंस पर यहाँ बन जाएगा। तो दिस इज द इमेज, तो that you can find now its coordinates. ये कितना डिस्टेंस है, इधर कितना आए थे आप देख लो माइनस थ्री, तो इसका तो फर्स्ट कोऑर्डिनेट वही होगा। फिर आपका जो नीचे है जो कितना डिस्टेंस गए हैं, जितना आप ऊपर गए तो ऊपर कितना गए थे फाइव यूनिट, ये माइनस फाइव क्योंकि थोड़ा नीचे आए हैं आप, तो minus three minus five is the answer, C part, ठीक है। रिफ्लेक्शन मतलब इमेज, मिरर वाई एक्सिस भी बना सकता है, वाई एक्सिस बनाएगा तो अपोजिट वाला क्वाड्रेंट आ जाएगा, ठीक है। चलिए सेम मतलब अपोजिट क्वाड्रेंट आपका बैठता है। Now the question number twelfth, the x coordinate of P is twice of its y coordinate. ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। X coordinate of P is twice of its y coordinate, यानी एक पॉइंट जो P है इसका जो x कोऑर्डिनेट है डबल है, किससे, y कोऑर्डिनेट से। अगर आप y कोऑर्डिनेट को मानो k ले रहे हो तो आपका x कोऑर्डिनेट क्या होगा, टू के। इस क्वेश्चन का स्टेटमेंट का ये मतलब, जो x कोऑर्डिनेट है is double than what, y coordinate, ठीक है। x कोऑर्डिनेट डबल है, अगर y कोऑर्डिनेट फाइव है तो x कोऑर्डिनेट टेन है, उससे डबल है, तो इस तरह से आपने लेट कर लिया इसको, ठीक है। फिर कह रहा है कि ये वाला जो पॉइंट P है is equidistance from these two point, बस आगे तो एनसीईआरटी का बन जाएगा, यहाँ बस उसने स्टेटमेंट में थोड़ा सा किया है आपको कंफ्यूज, कंफ्यूज आपने बिल्कुल नहीं होना है। तो P is equidistant from these two point, तो आपको लेके चलना है P Q is equal to P R, ठीक है। स्केयरिंग पहले ही कर दो, रूट लिखने की जरूरत नहीं है, distance firmula लगाना है। तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा टू के माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है, देन के प्लस फाइव का होल स्क्वायर, फिर पी आर निकालोगे तो it is two K plus three का whole square and it is K minus six का होल स्क्वायर। सिंप्लीफिकेशन मैंने आपको बताई इसकी कैसे करनी होती है, होल स्क्वायर ओपन करने की जरूरत नहीं है। जैसे ये टर्म और ये टर्म लाइक टर्म है, ए-, एक तरफ ले आओ, A square minus B square का फॉर्मूला लगाओ, मैं आपको लगा के दिखा रहा हूँ, ध्यान से समझना मेरे बच्चे। टू के माइनस टू, ठीक है, और आपके पास आ गया टू के प्लस थ्री, ठीक है। इस टर्म को और इस टर्म को मैंने एक साइड रख दिया, और के माइनस सिक्स और ये आ गया आपके पास के प्लस फाइव, इनको एक साइड रख दिया, सॉरी बीच में माइनस हो जाएगा, माइनस। तो यहाँ पर ए ये बी, तो क्या लगाना है, A square minus B square लगाना है। कैलकुलेशन बहुत आसान हो जाती है, ठीक है। होल स्क्वायर ओपन करते हो, चार बार होल स्क्वायर ओपन करना पड़ेगा तो काफ़ी टाइम भी लग जाता है। तो यहाँ पर आपके पास आ जाएगा ए प्लस बी, ठीक है, और फिर आपके पास आ जाएगा A minus B. Sign change कर लेना, इसको आप माइनस कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर भी ए प्लस बी, फिर A minus B, that's all. इससे क्या होगा, देखो ये टू के टू के कैंसिल हो गया, यहाँ से के के कैंसिल हो गया, और आसान हो जाएगा। टू के टू के सर जी फोर के, सर यहाँ पर वन आ गया, फोर के यहाँ पे वन आ गया, यहाँ पर माइनस फाइव बचा, यहाँ पर टू के, यहाँ पर आपका माइनस वन बचा, फिर यहाँ पर आ गया माइनस इलेवन। अब ये क्वेश्चन बन गया क्लास सिक्स्थ का, linear equation in one variable. कुछ नहीं करना, मल्टीप्लाई करो, सिंप्लीफाई करो, you will get the K, ठीक है। तो it is minus twenty के, यहाँ से आएगा माइनस ट्वेंटी टू के, तो उसको उधर ले जाता हूँ, ट्वेंटी टू के हो जाएगा। फिर यहाँ से माइनस फाइव उधर गया होगा प्लस फाइव, यहाँ पे बना होगा प्लस इलेवन, तो इट इज़ टू के, इलेवन में से फाइव, अ, इलेवन फाइव प्लस हो गए सिक्सटीन, तो के इज़ एट। तो हमें वो पॉइंट फाइंड करना था ना, तो वाई कोऑर्डिनेट हमने निकाल लिया एट, तो जो आपका फर्स्ट कोऑर्डिनेट होगा जो डबल है तो दैट इज सिक्सटीन, तो sixteen and eight is the right option, B part. काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड है, बट ये कोऑर्डिनेट्स का कॉन्सेप्ट जो डबल वगैरह दिया है ये ध्यान रखना, ठीक है। Question number thirteen, A B C are the vertices of the triangle, then the length of the median from the vertex B. ये काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, लास्ट लेक्चर में भी इस टाइप का क्वेश्चन मैंने आपको दिया था। ए बी सी आपके पास ट्राइंगल है, तो इसका मीडियन बी से ड्रॉ किया गया, तो जो मीडियन होता है वो मिड पॉइंट क्रिएट करता है, तो M is a mid point of A C. तो पहले एम के आप कोऑर्डिनेट्स निकालो by using mid point formula, फिर आप distance firmula से बी एम का वैल्यू निकालो, तो वही आपको लेंथ फाइंड करनी है मीडियन की। तो एम के कोऑर्डिनेट्स निकाल रहे हैं हम, तो ए और सी इसमें इन्वॉल्व रहेगा, ए सी का मिड पॉइंट निकालना है, तो माइनस टू माइनस सिक्स, ठीक है।
minus two minus six divide by two, फिर four and two, four plus two divide by two, simplify किया, it is minus eight by two that is minus four, four and two six, six by two is three. तो this is a mid point और बी के कोऑर्डिनेट्स तो हमें पता है, ये तो जीरो जीरो है, तो मस्त क्वेश्चन हो गया। तो ये डिस्टेंस बड़े मज़े से आ जाएगा, इट इज़ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन। देखो जब आप किसी पॉइंट का ओरिजिन से डिस्टेंस निकाल रहे हो तो ओरिजिन को आप भूल जाओ, इसके जो दो कोऑर्डिनेट्स होते हैं ना एक्स और वाई वाला, उन्हीं का स्क्वायर सम कर दो, ठीक है, और रूट कर दो उसका। तो ये रूट आ गया twenty five, that is five, five unit is the answer. Okay dear. Now the question number fourteen, this is also very interesting question and very easy, ठीक है, रीड करते हैं। A line intersect y axis and x axis at the point P and Q. There is a line, वो x axis और y axis को दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है, ठीक है। If P, uh, this point two minus five is mid point of that line segment PQ. अब ये जो पॉइंट दे रखा है ये उस PQ जो लाइन सेगमेंट बनेगी उसका ये मिड पॉइंट है टू माइनस फाइव। मैं आपको डायग्राम से समझाता हूँ मेरे बच्चे, ये आपका एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, ठीक है। सबसे पहले आप इस क्वेश्चन में क्या काम कर रहे हैं, जो पॉइंट दे रखा है ना ये मिड पॉइंट है किसी लाइन सेगमेंट का, तो पहले आप इस मिड पॉइंट को कहीं प्लॉट कर दो, कहीं क्या जहाँ इसकी लोकेशन है, तो it is two and minus five, ठीक है, टू प्लस का और माइनस फाइव, ठीक है, टू प्लस का और माइनस फाइव नेगेटिव, यहाँ इसको प्लॉट कर देते हैं। Let this point is M, ठीक है, टू प्लस का माइनस फाइव नीचे आ गया, तो this is a mid point किसी लाइन सेगमेंट का। अब वो जो लाइन सेगमेंट है इस एम से तो पास कर ही रही होगी और साथ में वो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को भी कट कर रही होगी, तो आप वो लाइन कैसे ड्रॉ करोगे, तो आप देखेंगे वो लाइन आप उसको इस तरह से ड्रॉ करेंगे लाइक this, देखो, ठीक है। तो this is a line, this is a line intersecting y axis at P point and it is intersecting x axis at Q point and the mid point of this PQ is two minus five. ये है क्वेश्चन, ठीक है। ये मैंने आपको डायग्राम से समझाया। तो बेसिकली आपको यार वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस पे ना एक एक पॉइंट सपोज करना है, एक लेट करना है और उसका ये मिड पॉइंट होगा, मिड पॉइंट फॉर्मूले से क्वेश्चन बन जाएगा। पर डायग्राम से मैंने आपको प्रॉपर समझा दिया क्वेश्चन में क्या था। अब यहाँ पर देखो जैसे क्यू है, ये एक्स एक्सिस पे बैठा हुआ है, क्यू कहाँ बैठा हुआ है, एक्स एक्सिस पे बैठा हुआ है, तो लेट करो ये पॉइंट, तो एक्स एक्सिस पे आप जो पॉइंट लेट करते हो, let this is K comma zero. अब ये पॉइंट कहाँ बैठा हुआ है, वाई एक्सिस पे बैठा हुआ है। कोऑर्डिनेट्स इसके, अ, डाउन नेगेटिव में आएंगे बट वो बाद में अपना वैल्यू नेगेटिव आ जाती है। आप फिलहाल इसको अननोन क्वांटिटी के लिए मतलब एच या ज़ीरो इस तरह, अ, पॉजिटिव ही रखना, मतलब कई बार बच्चे इसको माइनस एच ले लेते हैं, ले सकते हो बट बाद में जो एच की वैल्यू आती है ना उसको यहाँ रिप्लेस करके साइन की एडजस्टमेंट भी करनी होती है। बट मैं हमेशा सजेस्ट करूँगा जैसे अननोन क्वांटिटीज़ ले रहे हो आप के यहाँ एच, इनको इनके साथ कोई साइन नहीं रखना आपने नेगेटिव वेक्टिव, इसको पॉजिटिव ही लेट करना होता है, बाद में अपने आप ये नेगेटिव बन जाएगा, आप देखें यहाँ पर, ठीक है। तो ये एक्स एक्सिस पे पॉइंट आ गया, ये आपका वाई एक्सिस पे पॉइंट आ गया, ये मिड पॉइंट आ गया। तो सिंपली mid point formula लगाओ। तो पहले मैं पी क्यू का मिड पॉइंट फाइंड करता हूँ जो फॉर्मूले से हम निकालेंगे। तो जीरो प्लस के divide by two, फिर आ गया h plus zero divide by two. तो this is the mid point of P Q और हमें गिवन भी है वो, it is two minus five. बस कंपेयर कर लो, फर्स्ट इक्वल टू फर्स्ट, तो लिखेंगे आप k by two is equal to two, तो के आपका फोर आ गया। ऐसे आप सेकंड को करेंगे कंपेयर, तो h by two is equal to minus five, तो एच आपका माइनस टेन आ गया। ओके डियर, तो हमें पॉइंट चाहिए पी, जो कि वाई एक्सिस पे था, जीरो कॉमा एच, तो जीरो कॉमा एच, एच का वैल्यू माइनस टेन। देखो अपने आप नेगेटिव आ गया, नहीं ये अपने आप नेगेटिव आ जाता है। अगर आपने मानो एच माइनस पहले से लिया होता तो एच ने प्लस निकलना था, और उस माइनस जो यहाँ लिखा होता आपने, फिर बाद में इसने वापस माइनस ही आना था, बट वो बच्चे लिखना भूल जाते हैं माइनस, तो फिर गलती होती है। तो आपने एच के ए के साथ कोई साइन नहीं कभी लिखने होते, ठीक है। तो ये आपका पी आ गया। फिर क्यू क्या था, के कॉमा जीरो, तो के कितना आया, फोर, फोर कॉमा जीरो। तो हमें पूछा हुआ है पी एंड क्यू, तो देख लो पी एंड क्यू कौन सा ऑप्शन है, last option D, zero minus ten and this, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो question number fifteen, the two vertices of a triangle this, this and this, यहाँ टू नहीं सॉरी थ्री वर्टिसेस आएगा, टू नहीं आएगा। Three vertices of the triangle this and this and the centroid be at point this, then find P and Q. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, सेंट्राइड का फॉर्मूला लगाना है। These are the three vertices of the triangle, तो सेंट्राइड का फॉर्मूला लगा के इसके कोऑर्डिनेट्स निकालो सेंट्राइड के, one P and minus four divide by three, पहला कोऑर्डिनेट, दूसरा two minus three Q, second coordinate, centroid given भी है that is five minus one, compare करना है बस, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा आपका P minus three by three is equal to five और दूसरे में आ जाएगा आपका Q minus one by three is equal to minus one. From here what is P, five three ज़ा फिफ्टीन, वो थ्री उधर चला गया, P is eighteen, and from here Q is minus three, फिर वन उधर गया, and Q is minus two, तो पी एटीन आ रहा है, ये रहा एटीन और क्यू माइनस टू आ रहा है, ए पार्ट, दैट्स ऑल। तो ये थे बच्चे आज के क्वेश्चन फिफ्टीन एम सी क्यूज़। तबीयत कुछ <laughs> ठीक नहीं है उसके लिए फिर से I am very sorry. Next video lecture में मैं और अच्छे क्वेश्चन लेके आऊँगा, कोशिश करूँगा अभी मैं केस स्टडी के क्वेश्चन आपको करवाऊँ, ठीक है। थ्री फोर क्वेश्चंस मैं केस स्टडी के लेके आऊँगा आपके नेक्स्ट coordinategeometry. तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you, bye bye.